तो hey guys once again welcome back to the new video. उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जी इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं malta की Salary के बारे में। मैं एक्चुअल में आपको लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा कि malta में कितनी Salary है। लोग थंबनेल पर लगाते हैं दो लाख Salary, तीन लाख Salary, इतनी आप लोगों को दिखाते हैं, बट एक्चुअल में malta की जो Salary है वो कितनी है। देखो हर फील्ड की अलग Salary है। मैं बिल्कुल नहीं कहता कि आप malta में दो लाख नहीं कमा सकते, लेकिन उसके हिसाब से आप काम भी करते हो। malta को लेकर बहुत सारे लोगों के बीच में ये मिसकंसेप्शन है कि malta में जाकर आप दो लाख तीन लाख आराम से कमा सकते हो। और बहुत सारे लोग मुझे कभी कभार मैसेज भी मिल जाते हैं ऐसे लोगों को, कभी कभार कमेंट भी मिल जाती हैं कि वो बंदा तो बोल रहा था कि वहाँ हम दो लाख कमा सकते हैं, ढाई लाख कमा सकते हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है भाई। आप लोगों को पूरी सच्चाई नहीं बताती, आपको सिर्फ आधी सच्चाई दिखाई जाती है। जो अच्छा फेज़ है सिर्फ वो दिखाया जाता है। आप लोगों को कभी ये नहीं बताया जाता कि वो बंदे अट्ठारह घंटे काम करके आए हैं, वो बंदे सोलह घंटे काम करके आए हैं, तब जाके उनको डेढ़ लाख दो लाख Salary मिली है। मैं आप लोगों को बेसिक अर्निंग जो यहाँ पर आठ घंटे काम करने के बाद होती है वो दिखाता हूँ, कितना वहाँ पर टैक्स कटता है वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। ये एक Salary स्लिप है जो मेरे साथ रहते हैं यहाँ पर, उनकी मैंने Salary स्लिप ली है। मैं देख रहा था इनकी जो टैक्स वगैरह कटते हैं, इनके जो इनकी बेसिक Salary है वो सब कुछ मैं देख रहा था। इसमें आपको पूरा बताऊंगा कि आप एक वीक में यहाँ पर कितना बेसिकली अर्न कर सकते हो। तो चलिए मैं आप लोगों को पहले ये दिखा
तो ये है malta की जो यहाँ पर Salary स्लिप मिलती है, कुछ ऐसी होती है। डिटेल्स वगैरह मैंने हाइड कर रखी है कि ये कौन बंदा है। ऊपर आप देख सकते हो कि दस तीन दो हज़ार तेईस यानी कि कल परसों की जो ये स्टेटमेंट है ये निकलवा के लेकर आए थे। इसके बाद आप लोगों को मैं यहाँ दिखाता हूँ आपकी Salary वगैरह। टाइम पीरियड आप देख लीजिए Salary पीरियड का। इसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं दिया इन्होंने, जो कैटेगरी वन को टू थ्री ये जो भी है इनमें कुछ नहीं दिया। संडे हॉलीडे वीक वगैरह कुछ नहीं है अभी। अभी बेसिक Salary मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो ग्रॉस पे जो है इनकी यूरो थ्री ज़ीरो नाइन, जो बेसिक Salary इनको मिलती है वो है थ्री ज़ीरो नाइन और फोर्टी आवर पर वीक काम करने के बाद ये आप लोग देख रहे हो आवर ऊपर और नीचे लिखा हुआ फोर्टी, तो फोर्टी आवर पर वीक काम करने के बाद आपको थ्री ज़ीरो नाइन यूरो मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद जो एफ एस टैक्स वगैरह होते हैं यहाँ पर जो कटते हैं, दो टैक्स कटते हैं, ठीक है। पहला जो टैक्स है वो एफ एस एस टैक्स, ये एक्चुअली में मुझे इसकी फुल फॉर्म नहीं पता, बट ये दो टैक्स यहाँ पर कटते हैं। पहला टैक्स कटता है तेईस यूरो का और दूसरा tax S S C I C जो कि करता है थर्टी यूरो का। तो ये सारा कुछ कट कटा के इनको मिलता है two five five point nine one euro, यानी कि दो सौ पचपन यूरो इनकी बेसिक Salary है। इसके बाद इन्होंने ग्रॉस अर्निंग दिखाई है यहाँ पर टिल द डेट, क्योंकि दो महीने के बाद की Salary स्लिप है जनवरी और फरवरी की। मार्च की पहली तीन तारीख को मैंने दिखाई थी आप लोगों की, तीन तारीख तक ही हो चुकी है। उसके बाद ग्रॉस Salary दिखा रखी है इनकी three zero nine nine euro, जो कि तीन हज़ार सौ यूरो की हो जाती है। और इसमें दो टैक्स फिर से लगे हैं, यही है जो अब तक दो महीने इन्होंने कमाया है उसमें एफ एस टैक्स लगा है टू थ्री थ्री यूरो और एक social security contribution to date two seven eight euro. तो ये जो दो टैक्स हैं ये लगते हैं आपके जब भी आप malta में कहीं काम करते हो तो दो टैक्स आपको देने पड़ते हैं आपकी Salary से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर vacation leave, full pay sick leave, half pay sick leave, ये तीनों आप लोग अगर आप लेते हो यहाँ पर तो उसके आपको पे किए जाते हैं, वो आपके कटते नहीं है, ठीक है, आपको दिए जाते हैं। देखो इन्होंने जो वेकेशन लीव ली हुई है वो थर्टी नाइन आवर की ली हुई है और जो फुल पे सिक लीव ली हुई है वो सोलह आवर की ली हुई है। तो इनका इन्होंने पे किया है इनको, ऐसा नहीं है कि ये कटते हैं। और आउटस्टैंडिंग बैलेंस यानी कि one four four hour thirty minute, मतलब कि एक सौ चवालीस घंटे अभी आप ऑफ ले सकते हो। अगर आपको कोई मतलब बीमारी हो गई या आपको कहीं इंडिया वगैरह जाना है तो वन फोर फोर आवर आप फ्रीली यहाँ पर जा सकते हो, उसको आपको पे किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर थर्टी नाइन और वन फोर फोर ये आपके टोटल अगर आप दिन वगैरह कैलकुलेट करोगे तो महीने के आसपास का बनता है। तो एक महीने की आप पेड जो आपकी लीव होती है वो आप ले सकते हो malta में, मतलब आप ग्यारह महीने काम करके बारह महीने की Salary ले सकते हो। बाकी टैक्स वगैरह मैंने आप लोगों को दिखाई दिया, जो टैक्स वगैरह है वो है आपका ट्वेंटी थ्री यूरो और थर्टी यूरो, ये एक वीक का है, यानी कि पचास यूरो के आसपास। अगर आप तीन सौ यूरो कमा रहे हो तो पचास यूरो को आपको टैक्स देना पड़ेगा पर वीक। नेट Salary मैंने आपको टू फाइव फाइव यूरो दिखा दी, यानी कि ढाई सौ यूरो आप इंडिया के हिसाब से लगा लो आपके कितने बनते हैं। तो ये malta की बेसिक Salary है भाई, अगर आप आठ घंटे काम करते हो, ठीक है।
तो जी आपने बेसिक Salary malta की देख ली है कि कितनी malta की बेसिक Salary बनती है। अगर आप कोई आपको बोलता है कि malta में आप दो लाख तीन लाख कमा सकते हो तो उन लोगों को एक बार ये वीडियो ज़रूर दिखा देना, उनको बताना कि अगर आपके पास कोई प्रूफ है दो लाख कमाने का या तीन लाख कमाने का तो आप हमें वो प्रूफ दिखाइए। वो आपको कभी प्रूफ नहीं दिखाएंगे क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं वो सोलह घंटे या अट्ठारह घंटे काम करके कमा रहे हैं इतना, और उसके जो पैसे मिलते हैं वो उनको इन हैंड मिलते हैं, ना कि उनको किसी Salary स्लिप पे या फिर कहीं पर ऐसा कुछ नहीं मिलता उनको। हाँ, मैं जो स्किल जॉब है उनकी मैं बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा। स्किल जॉब में आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हो। मैंने आपको पहले भी बताया था, टैक्सी ड्राइवर की आप जॉब करते हो तो बहुत अच्छा आपको यहाँ पर मतलब अर्निंग है आपकी। यहाँ पर आप टेक्नीशियन का काम करते हो उसकी भी बहुत अच्छी Salary है। आप कंस्ट्रक्शन में काम करते हो उसमें भी अच्छी Salary है। लेकिन अगर आप कोई बेसिक भी काम कर रहे हो, आपको कोई छोटा मोटा काम होता है क्लीनिंग का या फिर आप किसी वेटर वगैरह का काम कर रहे हो तो बेसिक Salary आपकी यही है। इससे ज़्यादा अगर आपकी बेसिक Salary मिलती है तो वो आपके एक्सपीरियंस के बेस पर मिलती है, वो भी बाहर के एक्सपीरियंस पे नहीं, यहाँ malta के एक्सपीरियंस पे। क्योंकि यहाँ देखो इंक्रीमेंट होता है, हर छः महीने के बाद इंक्रीमेंट होता जाता है। अगर आपकी बेसिक Salary मान लो आप पाँच यूरो से स्टार्ट किया आपने तो अगले छः महीने में आप साढ़े पाँच यूरो पे पहुँच जाओगे। एक साल में आप छः यूरो पे पहुँच जाओगे, उससे अगले साल आप आ, मतलब सात यूरो तक पहुँचोगे। तो ऐसे आपके अर्निंग इंक्रीज़ होती है हर साल आपके एक्सपीरियंस के बेस पर। तो इनको अभी जैसे इनकी जो बेसिक Salary लगी थी यहाँ से 220 यूरो में इन्होंने स्टार्ट किया था यहाँ से। I think दो साल के बता रहे थे कि दो साल हो गए हैं इनको एक्चुअली वहाँ पे, और अब इनकी जो बेसिक Salary है वो टू फाइव फाइव यूरो मैंने आप लोगों को वो दिखाई है, टू फाइव फाइव यूरो इनकी बेसिक Salary है। तो वो इंक्रीमेंट होता रहता है। इसके साथ साथ malta में एक चीज़ और है कि आप लोगों को हर I think पता नहीं तीन महीने बाद है या छः महीने बाद है कि बोनस भी मिलता है। उसमें जैसे इन्होंने मेरे को बताया था कि इनको दो बोनस मिलते हैं, एक इनको अभी मार्च में मिलेगा और एक इनको सितंबर में मिलता है। उन दोनों बोनस में मतलब 200 यूरो और इंक्लूड हो जाएंगे, तो वो 200 यूरो भी इनको मिलेंगे। मतलब एक जो बोनस होता है वो 100 यूरो का इनको मिलता है, तो 100 यूरो बोनस भी हो गया प्लस में। तो 200 घंटे का आपको पेड वेकेशन मिलता है। अगर आप उसके हिसाब से 8 घंटे से डिवाइड करके आप देख सकते हो कि कितने दिन का आपको पेड वेकेशन मिल रहा है। उसमें आप आप घर जाओ या फिर आप कहीं बाहर जाओ घूमने के लिए, तो वो आपको उसका भी पे करेंगे अगर आप काम भी नहीं करते हो तो। अगर अब भी किसी के मन में डाउट है कि भाई Salary वगैरह वहाँ पर लोग बोलते हैं कि दो लाख है तीन लाख है, तो भाई मैं उसमें अब कुछ नहीं कर सकता। मैंने आप लोगों को प्रूफ दिखाया है, इससे ऊपर तो कुछ हो नहीं सकता ना भाई। तो बाकी और भी अगर किसी की अगर कोई दिखाना चाहता है malta में, अगर कोई ऐसा होगा जिसकी Salary अच्छी होगी, मैं उसकी भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो don't worry, आगे आने वाली वीडियो में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ malta की, एक्चुअल में malta में चल क्या रहा है, ठीक है। तो होप सो आप लोगों को वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।